तो सबसे पहली जो चीज हमारे पास आती है कि कौन से ऐसे factors हैं जो हमारी preparation को आसान बना सकते हैं कि क्या sir जेई को crack करना आसान है आज हम लोग एक बहुत important question के बारे में बात करेंगे जो हर बच्चे के दिमाग में होता है कि क्या sir जेई को crack करना आसान है क्या sir जो market में चल रह करेंगे तो वहीं से सेलेक्शन हो जाएगा तो चलिए मैंने क्या करा है कुछ चीजों को जो आपको ध्यान रखनी है इस पूरे अपने टेन्योर में जो आपके दो साल हो सकते हैं कई बच्चे जो 11 में अभी मूव इन करें हैं और कुछ बच्चे जो हमारे पास 12 में मूव इ यह दोनों के लिए ही applicable है तो आपको यह नहीं देखना कि यार यह तो 11 वाले के लिए हो रहा है नहीं यह सेम चीजें 12 स्टुडेंट्स के लिए भी applicable है और जो 11 के स्टुडेंट्स में जाएंगे तो I hope आप इन चीजों को सुनके अपने अंदर कुछ चेंज लाएं जो पस आती है कि कौन से ऐसे factors हैं जो हमारी preparation को आसान बना सकते हैं तो सबसे पहले आता है self discipline basically बात यह है self discipline मतलब कि आपका जो regular routine है आप उसको properly follow करें क्योंकि ups and downs आपके life में आएंगे हो सकता है कभी आपके घर पे कुछ function हो कभी कबार हो सकता है कुछ disturbances भी हो लेकिन आपकी तैयारी इस तरीके से होनी चाहिए कि चाहे कैसा भी दिन हो आप एक constant pitch पे minimum number of hours को हमेशा complete करें और अपने subjects को cover करें consistency consistency is the game हम लोग हमेशा कहते हैं कि कई बार आपकी तब्यत अच्छी भी होगी कई बार आप खुश भी होगे और कई बार आपकी हो सकता है तब्यत खराब elaborate way में पढ़ाया हो और जिसकी time requirement जादा है लेकिन आप उसको कम time देना चाहते हैं क्यों क्योंकि आपके लिए कुछ और चीज़े जादा important है तो यहाँ पर consistency का game है अगर आप अपने aim के लिए consistent है कि जितने भी मेरे पास दिन है मेरे को एक minimum hours और minimum study रखनी है तो आप असानी से इस game को पार कर जाएंगे self belief हमारे पास जो next parameter आता है वो बहुत सारे बच्चों में मैं जब online में हम लोग आये हैं तो हम लोगों को यह पता लगा कि यह वाला factor बहुत कम हो गया है reason being क्योंकि हो सकता है कि आप बहुत सारे लोगों से opinions लेते हैं और कई बार वो opinion आपकी category म lie नहीं करते हैं हो सकता है उन्होंने अपने एक subset में से कुछ opinions बनाए और अपनी life चला रहे हैं और उन्होंने जब वो opinions आपको बताए तो आपने क्योंकि हो सकता है उस opinions के हिसाब से अपना success पाया तो आपको लगा कि यार यह opinions हो सकता है success पाने के लिए ही होते हैं लेकिन इसा कोई भी fix and factor नहीं होता बेटा hit and trial सबकी life में चलते रहते हैं आपको कहीं न कहीं अपने पे self belief रखना पड़ेगा कि मैं जो preparation कर रहा हूं उसकी proper analysis करने के बाद this is the best way आप जबरजस्ती दूसरे के problems को नहीं face कर सकते आप जबरजस्ती दूसरे के problem के solutions हैं उनको आप रंतर प्रयास करना पड़ेगा फिर है self responsibility यह एक बहुत बड़ा important factor है online as well as in offline field क्योंकि क्या होता है कि हो सकता है कि मैं दो घंटे की class लूँ physics और हो सकता है chemistry वाले हमारी जो faculty है वो दो घंटे की class ले या फिर maths वाले राइट आपकी दिन में हो सकता है 2 class हो या 3 class हो यह हमारे पास मैं माल लेता हूँ 4-5 hours हमने आपसे ले लिए पढ़ाने के लिए remaining 20 hours जो आपके approximately बचते हैं आपके दिन के आपको उन hours के लिए responsible होना पड़ेगा अगर आप यह rely करते हैं कि class में पढ़ाया हुआ जो भी चीज है वही बस है class में सुन लिया is more than sufficient then you are wrong और आप हो सकता ह जालत रास्ते पर भी है कि यह हमारे पास preparation आसान करतेगा नहीं आपके जो 20 घंटे जो आपके पास है उसको आप कितना fruitfully use करते हैं और कितना responsibly use करते हैं वो matter करता है क्योंकि जो पूरा game है अगर आप देखें तो seat हमारे पास limited है और जो बच्चे बहुत patience के साथ इस limited seats के लड़ाई करते हैं उनका selection आसानी से हो जाता है don't make it very much complex हमारे पास next parameter आता है which factors make the preparation complex कि sir हमारे पास इतना hype है कि जेए में ये है जेए में वो है मैं कोई चीज को मना नहीं करूँगा या कोई चीज को deny नहीं करूँगा कि जेए tough है या असान है tough होगा उसके लिए कि जिसने में महनत ही नहीं करी और असान उसके लिए हो जाएगा जिसने निरंतर प्रयास करा simple सी बात तो कौन सी चीज है इस online या offline world में जो आपकी इस preparation को complex बना सकती है और आपको उस पर ध्यान रखना है कि ये आप नहीं करें